हेलो बच्चों, आज मैं आपको class 8 जिसका सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, इसकी worksheet नंबर 37 कराऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास टेंथ दिसंबर 2021। तो आज की वर्कशीट में हम terms, factor and coefficient of expression के बारे में जानेंगे। देखो, एक्सप्रेशन हमने जाना था लास्ट वर्कशीट में कि कैसे हम अपने फोर अरिथमेटिक ऑपरेशंस को यूज करके प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड को यूज करके एक एक्सप्रेशन बना सकते हैं, है ना। चलिए आज हम उसके बारे में थोड़ा और जानते हैं, जिसमें हम जानेंगे टर्म्स क्या होता है, फैक्टर्स क्या होता है, कॉफिशिएंट क्या होता है। देखो यहाँ पर लिखा है you have learned about the algebraic expression. Algebraic expression contain terms, factor and coefficient. Let's try to understand this. Algebraic expression has one और मैनी टर्म। जो आपके पास एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होती है ना, उसमें एक या एक से ज्यादा टर्म्स हो सकती हैं, ठीक है। और जो वो टर्म्स होती है वो कैसे सेपरेट की जाती है, तो terms are separated by the sign, plus और माइनस के साइन से उन्हें हम अलग अलग कर सकते हैं इजीली, ठीक है। उसके बाद कह रहा है आपसे यहाँ पर term can have one और मैनी फैक्टर। जो टर्म होती है उसके एक या एक से ज्यादा फैक्टर्स होते हैं। Any factor of a term is called the coefficient of the product of remaining factor. और जो भी फैक्टर होते हैं ना, वो क्या होता है, वो कॉफिशिएंट होता है किसका, जो रिमेनिंग फैक्टर्स होते हैं ना उसके साथ जो मल्टीप्लीकेशन में होते हैं उसके, ठीक है। अभी हम एक एग्जाम्पल करेंगे ना तो उससे आपको ये सारे पॉइंट्स और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो इसका मतलब मैं ये कह सकती हूँ कि जो मेरी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होती है वो पहले टर्म्स में होती है, then हम उसको क्लासीफाई फैक्टर्स में कर सकते हैं। और फैक्टर्स दो तरीके के होते हैं, एक वेरिएबल और एक कांस्टेंट, ठीक है। वेरिएबल जो चेंज होते रहते हैं, कांस्टेंट जो चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास write the expression with the term given below. अब देखो यहाँ पर आपको कुछ टर्म्स दे रखे हैं और एक्सप्रेशन आपको बनाना है। बहुत आसान है, जहां जहां कॉमा है या एंड है वहां प्लस लगा दो। तो देखो इसका क्या बन जाएगा आपके पास, five X Y plus seven Z X plus eight L K. अब देखो एंड की जगह अगर आप प्लस लगाओगे तो टेन माइनस का है, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो माइनस का टेन आ जाएगा, ठीक है। सेकेंड वाला अगर हम देखें तो एट एम एन प्लस का सेवन ए बी, अब यहाँ माइनस है तो कॉमा की जगह तो आप प्लस लगाने वाले हो, है ना, और पर माइनस भी है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है। फिर वही एंड और माइनस है तो यहाँ माइनस का फाइव आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है सी वाला सेवन पी आर प्लस का फाइव एल एम प्लस का टू जी एच, एंड की जगह प्लस, अब प्लस का सिक्स एक्स। तो ये बन गई आपकी एक्सप्रेशंस, क्लियर। चलिए अब यहाँ पर आपसे कह रहे हैं जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है वो है क्या। देखो एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आपको दे दिया है यहाँ पर, मैं यहाँ पर लिखती हूँ इसको और साथ साथ समझाती जा रही हूँ एक एक पार्ट। इसमें आप देख रहे हो तीन टर्म्स है। टर्म्स कैसे क्लासीफाई होती है, साइन के साथ। एक टर्म ये रही पूरी आपके पास, एक पूरी टर्म ये रही, याद रखिएगा साइन को साथ में लेना है, और एक टर्म ये रही आपके पास, ठीक है। तो ये फर्स्ट टर्म हो गई, ये सेकेंड टर्म हो गई, ये थर्ड टर्म हो गई। तो यही तीनों टर्म्स देखो यहाँ पर लिखी हुई है। अब बात करें, टर्म कंप्लीट हो गया ये वाला टॉपिक। अब बात करते हैं फैक्टर्स की। देखो फोर एक्स वाई है, इसके फैक्टर्स फोर किस किस की टेबल में आता है, वन की टेबल में, टू की टेबल में और फोर की टेबल में, और एक्स और वाई ऐसे ही रहेगा।
ठीक है, जिस जिसकी टेबल में आता है वो लिख दिया। सेम ऐसी माइनस का फाइव एक्स है तो माइनस फाइव, फाइव तो अपनी टेबल में आता है और किसी की में नहीं आता। हाँ वन की में आता है तो वन लिख दिया मैंने और एक्स ऐसे ही रहेगा। ठीक है, अब प्लस का सिक्स है, सिक्स वन की टेबल में आता है, टू की टेबल में आता है, थ्री की टेबल में आता है, सिक्स की टेबल में आता है। तो ये रहे इसके फैक्टर्स। फैक्टर्स क्लियर हो गए, ये वाला पार्ट क्लियर। फैक्टर्स को दो पार्ट्स में क्लासीफाई किया गया, वेरिएबल और कांस्टेंट में। तो चलिए अब वो देखते हैं। देखो जो ये फैक्टर्स हैं इसमें कांस्टेंट पार्ट जो है वो है फोर, ये वाला, क्योंकि इसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी। वेरिएबल पार्ट है इसमें एक्स वाई। सेम ऐसे ही सेकेंड टर्म में देखें तो कांस्टेंट पार्ट है माइनस फाइव और वेरिएबल पार्ट है एक्स। थर्ड में देखें तो कांस्टेंट पार्ट है सिक्स, ठीक है, अब वेरिएबल पार्ट नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिर्फ कांस्टेंट पार्ट है, इसके साथ कोई भी अल्फाबेट नहीं लगा हुआ है। ठीक है, चलिए अब कह रहे हैं यहाँ पर लेट्स अस फाइंड कॉफिशिएंट। चलो अब कॉफिशिएंट की बात करते हैं। देखो आपको टर्म दी गई फोर एक्स वाई, आपने इसके फैक्टर्स निकाले, आ गए। अब आपको फैक्टर्स निकाले तो फैक्टर्स क्या क्या निकाले आपने, वन, टू और फोर और एक्स वाई। अब अगर मैं आपसे कहूँ ना मुझे कॉफिशिएंट बताओ फोर का, तो आप फोर को छोड़ दो, बाकी जो भी टर्म बची इस टर्म के अंदर जो भी बचा है वो इसका कॉफिशिएंट है। जैसे फोर को छोड़ दो, क्या बचा, एक्स वाई, तो फोर का कॉफिशिएंट हो जाएगा एक्स वाई, ये रहा। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि मुझे बताओ कॉफिशिएंट एक्स का, तो सिर्फ एक्स को छोड़ दो, जो बाकी का बचा है वो उसका कॉफिशिएंट है, तो एक्स का कॉफिशिएंट हो जाएगा फोर वाई, ये रहा। अब अगर मैं कहूँ मुझे वाई का कॉफिशिएंट बताओ, तो आप क्या करो, सिर्फ वाई को छोड़ दो, जिसका कॉफिशिएंट बताना है उस टर्म में बाकी जो भी बचा वो लिख दो। फोर एक्स बचा, फोर एक्स लिख दो। अब अगर मैं कहूँ मुझे एक्स वाई का कॉफिशिएंट बताओ, तो एक्स वाई को छोड़ दो, क्या बचा, फोर बचा, तो फोर उसका कॉफिशिएंट हो जाएगा। आगे कॉफिशिएंट निकालना, तो किसी भी टर्म का कॉफिशिएंट बोले ना तो उस टर्म में जो भी फैक्टर का कॉफिशिएंट बोले उसको छोड़ के बाकी के लिखने हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। सेकेंड टर्म का भी आपको यहाँ पर देखो निकाल के दिया है, माइनस का फाइव एक्स है, फैक्टर्स आपको पता है माइनस फाइव एक्स और वन है। अगर मैं कहूँ मुझे माइनस वन का कॉफिशिएंट बताओ, तो देखो इस माइनस फाइव को मैं ऐसे लिख सकती हूँ, यहाँ पर minus one into five into x लिख सकती हूँ। तो माइनस वन का कॉफिशिएंट बताना है तो बाकी जो बचा वो लिख दो, फाइव एक्स बचा। फाइव का कॉफिशिएंट पूछूंगी तो क्या बचा, माइनस वन इंटू एक्स बचा, तो माइनस एक्स बचा। क्लियर? माइनस वन का कॉफिशिएंट पूछ लिया, फाइव का पूछ फाइव का पूछ लिया, एक्स का पूछेंगे तो माइनस फाइव होगा। ठीक है ना। चलिए अब क्वेश्चंस दिए, कह रहा है factorise the term given below. Second में कह रहा है write the constant part in the term given below. Third में कह रहा है राइट द वेरिएबल पार्ट। तो एक में फैक्टराइज करना है, एक में कांस्टेंट पार्ट बताना है, एक में वेरिएबल पार्ट बताना है। ठीक है, तो फैक्टराइज मतलब ये लिखना है, इसके फैक्टर्स लिखने हैं। तो अगर आप देखो तो इसके फैक्टर ट्वेल्व किस किस की टेबल में आता है, वन की टेबल में आता है, टू की टेबल में आता है, थ्री की टेबल में आता है, फोर की टेबल में आता है, फाइव की में नहीं आता, सिक्स की में आता है, सेवन की में नहीं आता, एट की में नहीं आता, नाइन की में नहीं आता, टेन की में नहीं आता। अब ट्वेल्व अपनी ही टेबल में आता है और एक्स और वाई ये इसके फैक्टर्स हो गए। ठीक है, ट्वेंटी ए बी की बात करें, यहाँ पर कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। ठीक है ना, तो twenty A B, twenty one की टेबल में आता है। देखो कैसे पता चलेगा नंबर कौन सा किसकी टेबल में आता है। वन की टेबल में ये ट्वेंटी पे आता है तो लिखते चलो ट्वेंटी भी लिख दो, जितने पे आता है वो भी लिख दो। टू की टेबल में ये टेन पे आता है तो टेन पे लिख दो। यहाँ पर टू की टेबल में किस पे आता है, टेन पे, टेन भी लिख दिया साथ साथ, ठीक है। थ्री में नहीं आता, फोर में आता है, फोर की टेबल में ये फाइव पे आता है तो फोर और फाइव दोनों लिख दिया। सिक्स सेवन एट नाइन टेन की टेबल किसी की टेबल में नहीं आता। अब और किसी की टेबल में आता है नहीं, तो जो ये गैप है ना इसको मैं यहाँ लिख रही हूँ। अब ये जो थे फाइव टेन और ट्वेंटी, अब बाकी का ए और बी ऐसी है आप पे, तो ये हो गए आपके इसके फैक्टराइज। सेम वही फैक्टर निकालने हैं जैसे अभी आप ऊपर सीख के आए हो, ठीक है। Then seventeen H G है, तो सेवनटीन प्राइम नंबर है, वो सिर्फ अपनी टेबल में आता है और किसी में नहीं आता, तो ये इसके फैक्टर है, ठीक है। नेक्स्ट आपसे क्या कह रहा है, फिफ्टी एक्स वी जेड, तो फिफ्टी एक्स वी जेड है, फिफ्टी वन की टेबल में आता है फिफ्टी पे, तो मैंने वन की टेबल में लिख दिया फिफ्टी पे। टू की टेबल में भी आता है, ये आता है ना टू की टेबल में, टू की टेबल में आता है ये ट्वेंटी फाइव पे, ठीक है। थ्री के में नहीं आता, फोर की में नहीं आता, फाइव के टेबल में आता है, हाँ ये आता है ना फाइव के टेबल में, तो फाइव के टेबल में कितने पे आता है आपके पास, टेन पे आता है, तो आप इसको यहाँ पर लिख दो फाइव के टेबल में ये आपके पास टेन पे आता है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखो सिक्स में नहीं आता, सेवन में नहीं आता, एट नाइन टेन आप किसी में नहीं आता, तो यही इसके फैक्टर्स हो गए। सिर्फ टेन तक चेक करना है और कब और नहीं चेक करना, ठीक है। यहाँ आ जाएगा एक्स वी और जेड, क्लियर। नेक्स्ट है आपके पास minus forty L M N, तो यहाँ लिख देते हैं minus forty L M N. तो पहले मैंने माइनस फोर्टी है, एक मैंने माइनस वन लिख दिया, अब बाकी सारे नंबर्स लिखूंगी। तो वन की टेबल में आता है फोर्टी पे आता है, तो मैंने यहाँ फोर्टी लिख दिया। टू की टेबल में ये ट्वेंटी पे आता है तो ट्वेंटी भी लिख दिया। थ्री की में नहीं आता, फोर की टेबल में ये टेन पे आता है तो टेन भी लिख दिया, ठीक है। फाइव की टेबल में भी आता है ये, फाइव की टेबल में ये एट पे आता है तो फाइव की टेबल में ये एट पे आता है, वो भी लिख दिया। सिक्स में नहीं आता, सेवन की टेबल में नहीं आता, एट की टेबल में आता है, एट फाइव जा, तो एट और फाइव दोनों ही फैक्टर्स लिखे हुए हैं। नाइन की टेबल में नहीं आता, टेन की में आता है तो वो भी लिखे हुए हैं, ठीक है। सिर्फ टेन तक चेक करना है तो ईजिली हो जाएगा। और यहाँ पर लिख दो एल एम और एन, क्लियर। नेक्स्ट है आपके पास twenty four x square Y और एल, तो देखो ट्वेंटी फोर वन की टेबल में आता है, ट्वेंटी फोर पे आता है, टू की टेबल में भी आता है ये ट्वेल्व पे आता है, थ्री की टेबल में भी आता है ये एट पे आता है, थ्री एट जाओ, ठीक है। तो एक आगे लिखती जा रही हूँ, एक पीछे लिखती जा रही हूँ। फोर की टेबल में भी आता है ये फोर सिक्स जा, तो फोर यहाँ लिख दिया और सिक्स यहाँ लिख दिया, ठीक है। फाइव की में नहीं आता, सिक्स की में आता है, सिक्स फोर जा, वो दोनों नंबर लिखे हुए हैं। सेवन में नहीं आता, एट में आता है, वो भी लिखे हुए हैं। नाइन में नहीं आता, टेन में नहीं आता, आप किसी में भी नहीं आता, ठीक है। अब यहाँ है एक्स स्क्वायर, मतलब एक्स दो बार है और वाई एक बार है और एल एक बार है, क्लियर। फिर नेक्स्ट है आपके पास last fifteen F G H, fifteen F G और एच, फिफ्टीन वन की टेबल में आता है फिफ्टीन पे, टू की में नहीं आता, थ्री की में आता है फाइव पे, ठीक है। और किसी के टेबल में आता है ये फोर की में नहीं आता, फाइव की में आता है, लिख दिया, सिक्स सेवन एट नाइन टेन अब किसी में नहीं आता। उसके बाद आप आके लिख दीजिए एफ जी और एच।
क्लियर क्वेश्चन नंबर वन। चलिए आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पे। तो अगर हम अपना क्वेश्चन नंबर टू देखें, यहाँ पर कह रहे हैं राइट द कांस्टेंट पार्ट, जो चेंज नहीं होगा वो है ना कांस्टेंट पार्ट आपके पास। तो तो अगर आप फर्स्ट में देखें तो ट्वेंटी थ्री है, सेकंड में देखें तो ट्वेल्व है, थर्ड में तो यहाँ पर कोई भी अल्फाबेट नहीं दिख रहा है हमें, तो कौन सा हो सकता है? तो देखो यहाँ माइनस है तो ये माइनस वन है, ठीक है, इसके आगे कुछ नहीं है तो आप वन लगा सकते हो ना, तो वही चीज मैंने की, यहाँ पर मैंने वन लगा दिया, ठीक है। यहाँ पर सेवेंटी नाइन है, यहाँ पर फिफ्टीन है कांस्टेंट पार्ट, यहाँ नाइन है, यहाँ एटीन है और यहाँ सेवेंटी टू है। तो सिर्फ आपको कांस्टेंट पार्ट लिखना था, वो हमने यहाँ पर लिख दिया। क्लियर यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, राइट द वेरिएबल पार्ट। तो वेरिएबल पार्ट जो चेंज होता रहता है यही है ना, तो ए एस डी इसका तो यही होगा, इसका होगा बी एन एम, जो अल्फाबेट है वो होते हैं वेरिएबल पार्ट, पी क्यू। अब यहाँ पर आ जाएगा एफ जी एच, यहाँ पर आ जाएगा जे के, क्योंकि इसके कांस्टेंट पार्ट में हम माइनस लगा देंगे, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा आपके पास एक्स वाई जेड और यहाँ पर आ जाएगा आपके पास पी क्यू आर। क्लियर? तो ये थी आपके पास आज की वर्कशीट जिसमें आपने टर्म्स सीख लिया, फैक्टर्स क्या होता है वो सीख लिया और कॉफिशिएंट सीख लिया। कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। अब हम अपनी जो हमारी नेक्स्ट वर्कशीट है ना वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.